लोग जानना चाहते हैं कि दिविन का हाल चाल कैसा है? इसे रहा है? देडि अरहा है? चीजम जो खाना है, उसको अगना सब्सक्रात्य इता है. हम न्याय यात्र में चल रहे हैं जो विष्णु देव साय की शासन है वो न्याय नहीं कर रही है आम जंता के साथ आम जंता में बहुत आक्रोश की स्थिती है और जो कानून ववस्ता है जर जर हो चुकी है जब से 17 तरी सर गिरफतारी की गई है देवेंद की आज दिनांग तक एक साक्ष पुलिस वाले नहीं दे पाए है और अब बात आती है कि आगे जो करने की तो जूटे केस में क्या दम होगा स्च गर की जोराज को अपराधों को ने रोक पा रही है कि कहीं पर चाकू बाजी हो रही है कहीं पर जेल के अंदर लोगों को मार दिया जा रहा है या आत्म अत्या की जा रही है कॉंग्रस के निया यात्रा जारी है आज पाच बादीन है और अएक अक्टूबर है आज विधाक देवेन याद्व की माता जी भी इस यात्रा में शामिल हूए देख सकते हैं और पुर्व डिप्टी सीम के साथ में हाथ पे हाथ लेकर इस न्याय यात्र में शल रहे हैं उतके अलावा जो है पुर्व विधाय करू नोरा भी मौझूद है तमाम कॉंगरस के निता मौझूद है और विधायक देविन यादों की मां जो है भारत जोल यात् सवागत वह इस न्याय कुलित करें उनका स्वागत हो रहे हैं और आपइसी डिवीधालाइक के लिए उसको अंजाम को पोचाने के लिए ठीक हर किसी को मेहनत करना कौन कौन सी बात है जिसको लेकर आप लोग लगता कि अन्याय हुआ है जो न्याय चाहिए आज पूरा 36 गड़ असुरक्षित हो गया है राजधानी से लेकर के बस्ता और सरगुजा और कवर्धा तक जो मौत का तांडव चल रहा है और किसी छुपा नहीं इसमें आपका वाल प्रदेश से बड़ी संख्या में कांग्रेस कार करता और पदादीकारी उपस्तित रहेंगे क्या स्टेटीजी है आप तो मंत्री रहें कॉंग्रेस सीनियर नेता है विधायक रहें तो समय समय जब होगा तब होगा उसकी त्यार का इंपेक्ट पड़ेगा उस चुनाओ पे जड़ूर लोगों कर प्यार मिल रहे हैं बिलकुल हो तो देख रहे हैं आप पसीना सब बहा पूर्व मंत्री अमर्जुद्भगत है जिने आपने सुना और उनका कहना है कि बहुत सारे मामले हैं जिसको लेकर न्याय की बात होगी और और कॉंग्रेस की विधायक मिल गई है महिला विधायक उनसे बात करते हैं मड़म पसीना बहार है आप लिए जी हम न्याय यात्र म जर जर हो चुकी है नौ महने दस महने के हमें देखते हैं तो उसमें पुरे अत्य चार बढ़ चुका है हुलाओ के पositड रेव कान बढट चुकह है हत्याय चोरी होरी है रही है पर अतकार हो रहा है उसके विरोध में हम न्याय यात्र है यात्रा के माध्यम से कौंगरे से जूट दिख रही है तो इनका भी काम रहता है लेकिन सब हम एक हैं आपको से जुआ हुआ इस शुरू दिन भी आई थी और आज सुबह से चल रही हूं नौ बजे से सलामी हुआ और उस समय से लगातार चल रहें हिकालाज्ट यह लाखरीए हम रहेंगे शुक्रिया तो बालुद संजारी की जो विधायक आपाश दी ते हैं बात कलिए उत जी भी locker दिक इतने लोगा है राजननगों से काफी लोगा आए है लगभग पहले दिन की यात्रा में पर्मनेंट चल रहे हैं राजननगाउ जिले से लगभग दो हज्जार लोगों के आने की संभावना है शुक्रिया बाकि इसका असर दिखेगा ग्राउंड पर? इसका असर बिलकुल दिखेगा हमारे माननी अध्याक्ष दिपक बायच जी की महनात निश्चित रंग लाएगी और करकरताओं में और जनता में स्वा इस्पूर्थ उस्साहा है इस पद्यात्रा के लिए शुक्रिया पीछे यूआ कॉंग्रेस के भी नेता उनसे बात करने कुशिश करेंगे और कॉंग्रेस के जो पद्धिकारी अध्यक्ष है कोको पाड़ी जी महजूद है कैसे है पाड़ी साब यात्रा के रिस्पॉंस कैसा है ग्राउंड पर? बहुत अच्छा है जिस तरह से गिरोत्पॉरी धाम से बाबा के पुझे भूमी से यात्रा की सुरुवात होई है जिन मुद्दों के लिए सुरुवात होई है वो चतिसगड के जंता के हित का है चतिसगड की जंता आज सहाय महसूस कर रही है कि कैसी सरकार है जो अपराधो को नहीं रोक पा रही है आए दिन आपको आपके माध्यम से हम लोगों को भी पता चलता है कि कहीं पर चाकू बाजी हो रही है कहीं पर जेल के अंदर लोगों को मार दिया जा रहा है या आत्मत्य की जा रही है जो दिन बदिन बलतकार हो रहे हैं जो घटनाएं बढ़ रही हैं आज वो 36 जैसे सांथ प्रदेश को जहां कभी ऐसा नहीं हुआ वहाँ पे जो हो रहा है वो सच में चिंता करने वाला विशाय है चिंता का विशाय है और हम कॉंग्रेस पार्टी के लोग पूरी जिम्मेदारी के साथ 36 जनता के हित की मांग को ले करके आगे बढ़ रहे है युवाओ में कितना जोश देख पारे हैं जोश तो आप देख सकते हैं कि भरी दुपारी में धूप हैं दूप में कड़के बीड कम नहीं है बहुत सारे लोग पीछे पाट पाट में चल रहा है और यह पूरा पूरे जोश खरोश के साथ रही चल आखरी दिन है क्या स्रा दो अक्टूबर को पूरे कॉंग्रेस परिवार मिलके कत्र होकर इसे जो लड़ाई को लड़ाई को लड़ने का काम कर रहा जिस तरह आप राद बाबा इसके अलावा जो है आप लोग कहां से दोस्त घमतरी नसवाई से क्या क्यों कोन से बाते हैं जिसको लगता कि आप लोग को अन्याय हुआ है न्याय चाहिए आप देखेंगे जब से विश्नुदेव जी की सरकार आई है तब से लगातार क्राइम अपराद लूट सब्सक्राइब देवेंद के खिलाब सबूत है परियाब सबूत है तो हम अभी कोट में इसको चुनोती दे रहे हैं लेकिन उन लोग जब उनको गिरिपतार की तब साक्षाप के सामने तो प्रस्तुनी कि है काईदा से पुलिस को अब भिलाई टायम से आपको तो दिखा देना ची कि अब यह यह आपके आपके अगरे से तमाम सीनियल नेता तमाम लोग जो है आगे मौजूद है उनसे बाचित करने कोशिश करते हैं कि कॉंग्रेस के नेता इस विशे पर क्या करें जैल में बंद है बलादा-बजार हिसा मामले में आज इस यात्रा में शामिल हुई है एगरव जिस क्योंकि जिस हिसाब से अन्याय हो रहा इस प्रदेश में तो मेरा ही कहना है कि हमारे प्रदेश के अध्यक्ष अधनी दीपक बैजी के नेप्रत में यह चातिसगण निकली है और इस न्यायय आत्रा का मतलब यह है कि चातिसगण में जो जाए साहू समाज हो जाए यादो जो जाए हमारे आदिवासी हम हर समाज के ऊपर अगर अन्याय करने का कोई भीड़ा उठाया है तो इस सरकार ने उठाया है आप देविन से लगतार मिल रहे होंगे जेल जाते होंगे मुलाकात करने के लिए लोग जानना चाहते कि देविन का हाल चाल कैसा है देविन कैसा है क बाद बाद किताब और भी है जो दिन रात पढ़ते रहते हैं और वकील के माध्यन से पता चलता है कि वो सुभे अपना एक्सराइज भी कर लेते हैं किताब भी पढ़ते हैं और वहाँ पर सबसे मतलब एक उनको सुरक्षा घेरे में रखा गया है तो ठीक है जो प्रशासन की मरजी करें हम जो निया में उसका पालन करेंगे कोट में चल क्या रहा है मतलब अभी कर लिया और सुनवाई थी आगे बढ़ा दी गई है और अब बात आती है कि आगे जो करने की तो जूटे केस में क्या दम होगा सच होता है सच को दवा नहीं सकते तुम सणिक लाव तुमको मिल सकता है लेकिन दवा नहीं सकते तो कोट में मतलब जमानत को लेकि आप लोग यासी का भी लगा थे हैं जमानत के लिए भी हमने लगाया है अब उस पर हमारे वकील लोग सब कर रहे हैं जूटा केस जिस हिसाफ से गौवर्मेंट ने बनाया सत्तामी समाज के निर्दोस लोगों को उपर और हमारे चोटे भ को विजेपी वाले और हमारे संवाले, समाज को आप कैमरा और में नेता की ऐसे आएसे न जाओ, आप समाज न जाओ, इतना अग्रोशित है कि निर्दोस अत्नामी समाज के लोगों को उन्होंने फसाया है, और दिविंद को फसाया है, निश्यौई के वहां के भलोदा बज सब पर सब पर सबस मजबूती से सबका साथ देंगे जैसे देवेंग ने कहा है मैं सतनामी समाज के निर्दोस लोगों के साथ था हूँ और रहूंगा तो हमारी भी वही लाइन है था है और रहेंगे मा ने क्या कहा जियात्र में शामील होने से पहले जब वो बोली और देविन को लेके क्या कहती है देखो मा तो मा होती है उसकी पीडा हम अच्छे गांधी वादी लोग है गांधी विचार धारस चलेंगे आज 125 किलोमेटर की यात्रा हमारे प्रदेश अध्य दीपक बैज जी ने 36 गड़ निया यात्रा निकाली है पुरे 36 गड़ से कोने कोने से लेके East West North South सभी जगे से लोग आए है और हर वक्ति यात्रा से जुड़ा है परिवार के लोग और भी लोग आएंगे साथ आपके परिवार के लोग नहीं भी तो कोई नहीं है आत्रा मैं तो चौक रहेंगे हम लोग रहेंगे सब लोग शुगरिया धर्मे नियादो जिते जिने आपने सुना विधायक देविन यादो के बड़े भाई और कॉंग्रेस के नेता और भी लोग है राजनांगों से भी आएं मेहुल महारू जी पूर्वा लोग सभाध्ध्यक्ष रहें यूद कॉंग्रेस के मेहुल जी रिस्पॉंस क्या कह रहा है यूद कॉंग्रेस के अध्यक दीपक बैज जी के नेत्युत में यह एक एतिहासिक पद्यात्रा चटिस गण निकली है आपने देखा होगा विगत नौ महने मात्रुस का समय हुआ है भाच्षती जंता पाटी को आए आप जहां चले जाएं आपके भिलाई में हमारे राजनन गाओं में आप राजनन गाओं के हैं जो एक सांध जिला सांध सहर कहलाता था पिछले पंदरा दिनों में तीन हत्याएं हो चुकी है भिलाई में आए दिन हत्यां मडर डगाईती चोरी का सिलसिला जारी है अब राधियों पे आसमाजिक तत्तों पे जरा भी सासन सत्ता का डर नहीं है पुलीस प्रसासन इनके नेताओं के नाक के नीचे कमिसन खोरी में व्यस्त है जुआ सराब सट्टा गली-गली भी करा है इससे एलोग कमिसन खोरी कर रहे हैं इनको आम जंता से कोई लेना देना नहीं है इसके लिए हम लोग यह जो पध्यात्रा निकाल रहे हैं मिश्चीत रूप से आने वाले नगरी निकाय के चुनाओं में यह मील का पथर साबित होगा है डिटेली स्टोरी आपको लगए तो इससे की चैनल साथ बढ़े रही है हुआ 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 है